Hello friends, welcome to my channel and a new video related to the Sony Alpha users. As you all know कि मुझे काफ़ी different type of subjects shoot करने का शौक है। मैंने वेडिंग्स भी शूट करी है, मैंने वाइल्ड लाइफ भी शूट किया है, मैंने एस्ट्रो भी शूट किया है, मैंने पोर्ट्रेट भी शूट किया है, मैंने स्ट्रीट भी शूट किया है and there are so many other things as well जो मैंने शूट करी है। And all the time, every time, in every subject आपके एक्सपोजर से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है, वो होता है आपका Focus. अगर आपका एक्सपोजर कहीं ना कहीं ठीक नहीं है, लेकिन अगर आपका Focus ठीक है तो आप एडिटिंग के थ्रू अपने एक्सपोजर को करेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका एक्सपोजर ठीक है और आपका Focus नहीं है सब्जेक्ट, तो आप कुछ भी कर लीजिए, आपका शॉट जो है वो ठीक नहीं हो पाएगा। तो करेक्ट Focus होना डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट पे एंड डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आज मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट फोकसिंग एरिया जो आपको Sony के कैमरास के अंदर देखने को मिलेंगे, आज मैं उनके बारे में बताऊंगा। ये वीडियो में आपको Sony A7 IV के फोकसिंग एरिया के ऊपर बताऊंगा, लेकिन यही फोकसिंग एरिया आपको दूसरे Sony कैमरास के अंदर, चाहे आपके पास आर थ्री है, चाहे आपके पास सेवन थ्री है, चाहे आपके पास क्रॉप बॉडी कैमराज हैं Sony के, उनके अंदर भी यही सेम फोकसिंग एरिया आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए ऑन करता हूं मैं अपना Sony A7 IV और जाता हूं मैं अपने फोकसिंग एरिया वाले ऑप्शन पे। तो सबसे पहला आपको दिखता है वाइड Focus एरिया। तो वाइड का मतलब ये है कि जो आप ओवरऑल फ्रेम जो दिख रहे हैं वहां पे जो भी चीज आपके कैमरा को लगेगी वो उस चीज के ऊपर Focus करेगा। तो ये फोकसिंग एरिया यूजुअली मैं तब यूज करता हूँ जब मैं आर्किटेक्चर शूट कर रहा होता हूँ, या जब मैं लैंडस्केप शूट कर रहा होता हूँ, या फिर जब मैं वाइड एंगल पे शूट कर रहा होता हूँ, क्योंकि I want mostly everything in focus. मेरा फोरग्राउंड, मेरा मिड ग्राउंड, मेरा background, everything is very important for me. And मैं कहीं पे भी Focus रखूं, because मैं वाइड एंगल पे शूट कर रहा हूं, तो मैं कहीं पे भी Focus रखूं, मेरा जो शॉट है वो परफेक्टली Focus आएगा। तो मैं मोस्टली आर्किटेक्चर या अगर आप लैंडस्केप शूट कर रहे हैं तो आप वाइड Focus एरिया के ऊपर सिलेक्ट कर सकते हैं और आप उनको शूट कर सकते हैं, ताकि आपके फोरग्राउंड से बैकग्राउंड तक का जो सीन है वो पूरा का पूरा परफेक्टली Focus में आए।
उसके अलावा आप वाइड Auto Focus portrait shoot करते वक्त भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको आई Auto Focus को अपने कैमरा के अंदर ऑन रखना होगा, ताकि अगर आप वाइड Auto Focus यूज़ कर रहे हैं तो आपका कैमरा ऑटोमेटिकली आपकी पोर्ट्रेट के आई को Focus करे।
उसके बाद जो नेक्स्ट एरिया आता है वो आता है आपका जोन फोकसिंग, जो कि मैं यूजुअली जब मैं ऐसी वीडियोस बना रहा हूँ तो मेरा इस वक्त मेरे Sony A7R3 के ऊपर जोन Focus है, और वो जो जोन Focus का जो बॉक्स है वो मैंने इतना रख रखा है क्योंकि I know कि मेरा जो हेड है वो यहाँ से यहाँ इन दोनों बॉक्सेस से बाहर नहीं जाएगा, इन दोनों लाइन से बाहर नहीं जाएगा। तो ये यूजुअली मैं तब सेट करता हूँ जब मुझे पता होता है कि जो मेरा सब्जेक्ट है, अगर मैं पोर्ट्रेट शूट कर रहा हूँ तो उसका फेस जो है वो किस एरिया के यहाँ पे आएगा, तो मैं उस जगह पे ये जोन Focus का जो बॉक्स है मैं वो रखता हूँ। और बाकी चीजें अगर मेरा आउट ऑफ Focus है तो मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरा मेन सब्जेक्ट Focus पे होना चाहिए। यूजुअली जब मैं पोर्ट्रेट शूट करता हूँ या फिर जब मैं ऐसे यूट्यूब वीडियो शूट करता हूँ तो मेरे यूट्यूब वीडियोस के Time पे हमेशा के वक्त ये जोन फोकसिंग पे होता है। तो आप ऐसे सिनेरियोज पे जोन फोकसिंग रख सकते हैं ताकि आपका जो मेन सब्जेक्ट है वो Focus पे है। अब नेक्स्ट अगर Focus एरिया की बात करूं तो वो आता है आपका सेंटर फिक्स, जिसमें आपका Focus जो है वो सेंटर से हिलेगा नहीं। आप देखेंगे बिल्कुल एग्जैक्टली सेंटर पे जाके वो अलाइन हो गया। तो आपको अपना जो मेन सब्जेक्ट है वो उस पॉइंट के ऊपर आपको सेंट्रलाइज लाना है एंड सेंट्रलाइज रख के ही शूट करना है। ये तब अच्छा है जब आपको अपने सब्जेक्ट को इंटेंशनली सेंटर पे रखना है। आप चाहते हो कि यार वो ना थोड़ा सा ऑफ सेंटर, क्योंकि पॉइंट्स हिलते हैं, तो आप चाहते हो कि यार वो पॉइंट लेफ्ट राइट कहीं पे ना हो, मेरा जो Focus है, जो मेरा मेन सब्जेक्ट है वो हमेशा सेंट्रलाइज रहे। तो आप सेंटर Focus रख सकते हैं और आपका Focus हमेशा सेंट्रलाइज रहेगा और उसके अकॉर्डिंग आप शूट कर सकते हैं। तो इसमें आपका जो पॉइंट है वो कहीं से भी हिलेगा नहीं, सेंटर से बिल्कुल नहीं हिलेगा, आपका Focus हमेशा सेंट्रलाइज रहेगा। उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट Focus एरिया की बात करूँ तो वो आता है आपका स्पॉट Focus. तो ये मैं 90% केसेस में मैं Focus एरिया जो मेरा सेट होता है वो होता है मेरा स्पॉट Focus पे। जब मैं ऑन द फील्ड शूट कर रहा होता हूँ, जब मैं स्ट्रीट शूट कर रहा होता हूँ, जब मैं वेडिंग शूट कर रहा होता हूँ, जब मैं प्रोडक्ट शूट कर रहा होता हूँ, जब मैं इवन अपनी यूट्यूब वीडियोस की बी रोल्स भी बना रहा होता हूँ, तो मेरा स्पॉट Focus होता है। तो ये काफी यूजफुल होता है और इसके अंदर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, small, medium and large. So it depends on the subject to subject कि आप क्या शूट कर रहे हो। सो फॉर एग्जाम्पल मेरे Sony के अंदर, मेरे Sony कैमरास के अंदर मेरे को आई आउट Focus मिलता है, वो परफेक्टली आई पे आउट Focus करता है। लेकिन just for the safer side कई बार मैं स्पॉट Focus रख के और स्पॉट को मैं हमेशा स्मॉल Focus पॉइंट पे रख के और उस स्मॉल पॉइंट को मैं अपने सब्जेक्ट की आंख के ऊपर रख के हमेशा Focus करता हूँ, बिकॉज आई वांट कि वो जो छोटी सी आंख है ना वो हमेशा Focus पे है, बाकी उसकी नाक वाक या कहीं पे Focus ना जाए तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मेरी आंख जो है वो Focus आए। या फिर जब आप बी रोल्स बना रहे हो तो जब जैसे मैं इस कैमरे का अगर मैं बी रोल बना रहा हूँ और मैं चाहता हूँ स्पेसिफिकली इस रिकॉर्डिंग वाले बटन के ऊपर या इसके ऑन ऑफ वाले बटन के ऊपर ही Focus है, बाकी जगह पे Focus ना जाए, तो वहां पे मैं स्मॉल स्पॉट Focus रखूंगा, क्योंकि ये जो चीजें हैं ये बहुत छोटी हैं, बहुत ही स्मॉल है, तो वहां पे स्मॉल जो आपका Auto Focus है वो काफी ज्यादा काम करेगा। जैसे जैसे चीजें बड़ी होती रहती हैं, जैसे अगर मैं Bird शूट कर रहा हूँ तो मुझे चाहिए कि उसका हेड पूरा Focus पे आए, तो मैं वहां पे लार्ज के ऊपर भी जा सकता हूँ, वहां पे मैं मीडियम के ऊपर भी जा सकता हूँ। So it depends person to person and subject to subject कि आप कितना ज्यादा आप प्रिसाइज और छोटी चीजों को Focus कर रहे हैं, तो आपका जो Focus है स्पॉट जो है वो छोटा होता रहेगा। जितना बड़ा आपका सब्जेक्ट का फोकसिंग पॉइंट होता रहेगा उतना बड़ा आपका जो फोकसिंग एरिया है स्पॉट में वो होता रहेगा। उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट फोकसिंग एरिया पे जाऊं तो वो आता है आपका एक्सपेंडेबल स्पॉट फोकसिंग एरिया। तो इसमें क्या है कि आपका स्पॉट के साथ वो नाइन बॉक्सेस के साथ वो प्ले करता है और सिंगल Focus पे ही रहेगा, स्पॉट पे ही रहेगा, लेकिन नाइन बॉक्सेस को जो उसके अराउंड जो बॉक्सेस है ना उनको भी वो इंपॉर्टेंस देगा। तो आप स्पॉट या फिर आप एक्सपेंडेबल स्पॉट दोनों में से किसी के ऊपर भी शूट कर सकते हैं। एक्सपेंडेबल स्पॉट के अंदर आपको एक ही स्पॉट फीचरिंग मिलता है which is nine focusing point, और जो आपका दूसरा स्पॉट फोकसिंग है उसके अंदर आपको small, medium, large single point आपको फोकसिंग पॉइंट मिलते हैं। ये है वीडियो कैमरास के अंदर, ये है वीडियो के अंदर जब आप वीडियो शूट कर रहे हैं। लेकिन अगर आप फोटो मोड के ऊपर जाएंगे तो फोटो मोड के अंदर आपको एक और फोकसिंग पॉइंट देखने को मिलेगा जो कि है tracking मोड। तो tracking मोड में क्या है, आपको डिफरेंट डिफरेंट वर्जन इसमें भी देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको वाइड मिल जाएगा, जोन मिल जाएगा, सेंटर फिक्स मिल जाएगा, स्पॉट मिल जाएगा, स्पॉट मीडियम, लार्ज, एक्सपेंडेबल, बहुत सारी चीजें मिलेंगी। तो इसमें tracking वाले में क्या होता है कि जब आप अपने सब्जेक्ट के ऊपर अपना Focus जो है लॉक करेंगे तो अगर आपका सब्जेक्ट हिलेगा या अगर आप अपना कैमरा हिलाएंगे तो आपका Focus जो है वो आपके सब्जेक्ट को ट्रैक करता रहेगा। तो ये काफी अच्छा है अगर आप Bird फोटोग्राफी करना पसंद करते हैं या अगर आप वाइल्ड लाइफ करना पसंद करते हैं या इवन अगर आप स्ट्रीट पे शूट कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपको पता है कि आपका मेन सब्जेक्ट क्या है तो आप वो अपने सब्जेक्ट के ऊपर Focus कर सकते हैं और आप अपना फोकसिंग पॉइंट को दबा के रख सकते हैं और आपका जो कैमरा है वो आपके सब्जेक्ट को ट्रैक करता रहेगा और Focus करता रहेगा। तो ये थ्री डी Focus के नाम से भी दूसरे कैमरास के अंदर थ्री डी Focus के नाम से भी आता है। Sony के अंदर ये tracking Auto Focus के नाम से आता है and which is very cool and very useful when you are shooting wildlife, when you are shooting birds, because उस वक्त आपका जो सब्जेक्ट है वो बहुत ज़्यादा मूव करता है, आपका सब्जेक्ट जो है भाग रहा है। बच्चों के भी अगर आप शूट करना पसंद करते हैं तो ब-, अपने बच्चों के शॉट लेते वक्त भी आप tracking के ऊपर रख सकते हैं, क्योंकि जो बच्चे होते हैं वो एक जगह पे बैठते तो है नहीं, तो वो जितना ज़्यादा बच्चे हिलेंगे उतना ज़्यादा आपका tracking जो Focus है वो भी हिलता रहेगा, उनको ट्रैक करता रहेगा और आपका जो Focus है, आपका जो सब्जेक्ट है, आपका जो बच्चा है वो परफेक्टली Focus हमेशा आएगा। तो ये थे कुछ फोकसिंग एरिया जो आपको Sony A7 IV और दूसरे Sony cameras के अंदर देखने को मिलेंगे और किन किन सिनेरियोज में आप इनको यूज़ कर सकते हैं वो भी मैंने आपको बताया, और किन किन सिनेरियोज में मैं उनको यूज़ करता हूँ जब मैं वेडिंग्स कर रहा होता हूँ या जब मैं, अ, पोर्ट्रेट शूट कर रहा होता हूँ, वो मैंने आपको बताया। तो आप भी ऑन द फील्ड जाके या अपने फ्रेंड्स के साथ आप इन डिफरेंट डिफरेंट फोकसिंग एरिया को टेस्ट कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग टेस्ट कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि आप किस पे ज़्यादा कंफर्टेबल है जब आप डिफरेंट डिफरेंट, अ, सब्जेक्ट्स को शूट कर रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट सीन्स को शूट कर रहे हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है so please give a thumbs up. अगर आप new है मेरे यूट्यूब चैनल पे तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि some more amazing videos related to this Sony Alpha users are coming soon on my YouTube channel. So do subscribe my YouTube channel. I will see you in the next video. Till then, keep learning, keep shooting, keep sharing. Stay at home and be safe.